तिल गुड़ के सबसे सॉफ्ट और सबसे टेस्टी लड्डू बनाने के लिए ना हमें मावा चाहिए, ना हमें चाशनी बनाने की ज़रूरत है। बहुत ही आसानी से ये टेस्टी सॉफ्ट लड्डू बनकर तैयार हो जाते हैं। चलिए देखते हैं रेसिपी। लड्डू बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होंगे तिल। तो यहाँ पर हमने आधा किलो यानी 500 ग्राम हमने तिल ले लिया है। अब क्या करना है, सभी को पता है कि तिलों को भून लेना होता है, लड्डू बनाना हो या गजक बनानी हो या तिल चिक्की, तिल पेड़े, हम कुछ भी बनाते हैं तो सबसे पहले हम तिलों को भून लेते हैं। तो यहाँ हम तिलों को भून लेंगे लो टू मीडियम आंच पर बढ़िया से। जब तिलों को भूनते समय बस आपको एक बात का ध्यान देना है कि तिलों को आप चलाते रहें, नहीं तो ये देख ही रहे ना काले काले हो गए, जल गए ये तिल। तो बस इसको चलाते रहिए और आंच लो टू मीडियम ही रखिए। चिंता मत करिए, ज़्यादा नहीं जले हैं, एक आध तिल जला है उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। हमारे Til ke laddu बहुत ही टेस्टी बनेंगे। तो ये देखिए तिल जब भुन जाए तो हमें ठंडा कर लेना है, गैस से नीचे उतार लेंगे। जब तिल ठंडे हो जाएंगे तब हम इसे मिक्सी के जार में डालेंगे। रुकिए, अभी इसे पीसना नहीं है, अभी हम इसमें गुड़ डालेंगे क्योंकि पहले हम तिलों को पीस लेंगे तो तिल बहुत ज़्यादा पिस जाएंगे और हमें थोड़े साबुत तिल भी चाहिए होंगे, तो हम सबको साथ ही डालेंगे, तिल को भी और गुड़ को भी। तो ये लीजिए, हमने तिल और गुड़ को पीस कर ले लिया है। अच्छे से इसको हाथ से मिक्स कर ले। इसमें थोड़ा सा घी डाल सकते हैं, ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो डाल लें। 3 से 4 चम्मच, आप चाहे तो नहीं भी डालेंगे तो भी Til ke laddu टेस्टी बनेंगे। बस इसको जैसे आटा लगाते हैं ना, वैसे थोड़ा सा इसको थोड़ा सेट कर लेंगे और लड्डू बना लेंगे बहुत ही आसानी से और बहुत ही अच्छे सॉफ्ट लड्डू बनकर तैयार होते हैं। आप चाहे तो इसमें मावा डाल सकते हैं, मिल्क पाउडर डाल सकते हैं इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए। पर यकीन मानिए ये लड्डू ऐसे भी बहुत ही सॉफ्ट रहते हैं। जब तक आप इसको एक वीक तक स्टोर करोगे तब तक ही ये सॉफ्ट बने रहेंगे और स्वाद भी इनका बहुत ही अच्छा आएगा। तो ये देखिए बिल्कुल भी हाथों के नहीं चिपके हैं और बहुत ही शाइनिंग वाले लड्डू बनकर हमारे तैयार हो गए हैं। मेजरमेंट एक बार फिर से बता देते हैं। आधा किलो तिल लिया है, आधा किलो ही गुड़ लिया है, 3 से 4 चम्मच हमने इसमें देसी घी डाला है और हमने इसमें कुछ भी नहीं डाला है, ना इलायची का पाउडर डाला है, ना ड्राई फ्रूट्स डाले हैं। बहुत ही टेस्टी सॉफ्ट लड्डू बनकर हमारे तैयार हो गए हैं। आप सभी को makar sakranti की ढेर सारी शुभकामनाएं।